उत्तर प्रदेश में जो तीन सीटों पर उपचुनाव होने वाला है, Congress पार्टी उसे नहीं लड़ेगी। जी, मैनपुरी, रामपुर और खतौली के उपचुनाव Congress पार्टी नहीं लड़ेगी। संगठन को मजबूत कर निकाय चुनाव की तैयारी में जुटी हुई है Congress. रामपुर और आजमगढ़ लोकसभा उपचुनाव भी Congress पार्टी नहीं लड़ी थी। बसपा भी उत्तर प्रदेश में उपचुनाव नहीं लड़ेगी। यह बहुत महत्वपूर्ण, यह बहुत ही महत्वपूर्ण। बहुजन समाज पार्टी और Congress पार्टी, ये क्रमशः जो दो पार्टियां हैं, वैसे तो इनका फिलहाल वर्तमान में राजनीतिक अस्तित्व उत्तर प्रदेश में कोई बहुत ज्यादा नहीं दिखता है, लेकिन फिर भी ये रेलेवेंट हैं और इनका उपचुनाव न लड़ना अपने आप में एक बड़ी बात। तीन उपचुनाव तीन सीटों पर होने, इसमें दो विधानसभा की सीटें हैं, एक लोकसभा की सीट है, और ये उपचुनाव न Congress पार्टी लड़ेगी और न बहुजन समाज पार्टी लड़ेगी। ये बड़ी बात। अविनाश तिवारी फोन लाइन पर हैं और इस खबर के बारे में हमें और विस्तार से बताने वाले हैं। अविनाश, क्या जानकारी मिल रही है आपको?
देखिए राजेंद्र, अगर बात करें तो Congress पार्टी ने निर्णय किया है कि जिस तरीके से रामपुर और आजमगढ़ में लोकसभा उपचुनाव नहीं लड़ा गया था, उसी तरीके से उत्तर प्रदेश में जो ये उपचुनाव घोषित हुए हैं नहीं लड़ा जाएगा, क्योंकि संगठन अभी उस तरीके से तैयार नहीं है और Congress पार्टी लगातार संगठन का विस्तार कर रही है। Congress पार्टी के समय पूरा फोकस निकाय चुनाव लड़ने का है और उसी के लिहाज से पूरी तरीके से संगठन तैयार कर रही है कि निकाय चुनाव मजबूती के साथ लड़के संगठन को पहले मजबूत किया जाए, उसके बाद फिर आने वाले तमाम सारे चुनावों पर Congress पार्टी लड़ेगी। वहीं अगर बात करें तो बसपा ने भी निर्णय किया है कि चुनाव नहीं लड़ेगी। बसपा के जो जोनल कोऑर्डिनेटर है, इसके अलावा जो प्रमुख लोग हैं, उन्होंने ये जानकारी दी है कि बसपा भी ये उपचुनाव नहीं लड़ेगी। तो जाहिर तौर से बात है कि सीधा मुकाबला सपा गठबंधन और इसके साथ साथ अगर बात करें तो BJP के साथ होगा। क्योंकि अगर बात करें तो रालोद ने जिस तरीके से खतौली में अपना उम्मीदवार उतारा है, वहीं अगर बात करें तो मैनपुरी से डिंपल यादव प्रत्याशी है, जबकि रामपुर विधानसभा सीट के निर्णय आजम खान को लेना है। अखिलेश यादव ने आजम खान के ऊपर छोड़ा है कि वो जिसको भी चाहे उसको प्रत्याशी बना ले। तो अब देखना है कि आजम खान क्या निर्णय लेते हैं, क्या परिवार के किसी सदस्य को चुनाव लड़वाते हैं या फिर अपने किसी नजदीकी सहयोगी को चुनाव लड़वाते हैं। तो रामपुर विधानसभा सीट का निर्णय पूरी तरीके से आजम खान को लेना है, बाकी दो अन्य सीटों पर प्रत्याशी घोषित हो चुके हैं। वहीं BJP भी आज अपने तमाम सारे प्रत्याशियों की सूची जारी कर देगी। तो अब निर्णय आया कि जो मुकाबला होगा वो सपा और भाजपा के बीच ही होगा।
बिल्कुल आपने ठीक कहा अविनाश, ये बात लगातार कही जा रही थी कि कई बार वोटों का बिखराव हो जाता है, ऐसे आरोप लगाए गए थे, और अब जबकि ये बिल्कुल साफ है कि बहुजन समाज पार्टी, Congress पार्टी चुनाव नहीं लड़ेंगे, तो मुकाबला सीधा भारतीय जनता पार्टी और समाजवादी पार्टी के बीच में है या समाजवादी पार्टी गठबंधन के बीच में है। भारतीय जनता पार्टी गठबंधन एक तरफ, दूसरी ओर समाजवादी पार्टी गठबंधन, और इससे जो राजनीतिक तस्वीर है अविनाश, वो और ज्यादा साफ होगी उत्तर प्रदेश में।
जी बिल्कुल, अगर बात करें राजेंद्र तो मायावती ने एक ट्वीट किया था सात नवंबर को, उन्होंने साफ तौर पे यह कहा था कि जहां पर भी सपा हारती है वहां पे यह कह देती है कि अगर बसपा चुनाव लड़ती है तो उसको BJP की बी टीम करार देती है। और वहां पे अपने ट्वीट में उन्होंने साफ तौर पे इंगित किया था कि अब मैनपुरी और इसके साथ साथ रामपुर में जो चुनाव होने हैं उसको जीत कर समाजवादी पार्टी दिखाए। तब उन्होंने अपने इस ट्वीट से सही तौर से बात है कि इशारा किया था कि बसपा इस चुनाव में प्रतिभाग नहीं करेगी। वहीं अब बसपा ने अपनी ओर से क्लियर करते हुए तस्वीरें साफ कर दी है लगभग कि वो इस उपचुनाव में नहीं भाग लेने जा रही। वहीं Congress पार्टी ने भी निर्णय लिया है कि वो इस उपचुनाव में भाग नहीं लेगी।
तो अब जो मुकाबला होगा वो सपा गठबंधन और इसके साथ साथ अगर बात करें तो BJP के बीच ही होगा। लेकिन अगर देखें तो जिस तरीके से इन तीन सीटों पर उपचुनाव होना है, जिसमें से दो सीट पहले से समाजवादी पार्टी के पास थी जबकि एक सीट BJP के पास थी, जो सबसे महत्वपूर्ण मुकाबला होगा वो जाहिर तौर पर बात है कि मैनपुरी और इसके बाद अगर बात करें तो रामपुर।
बिल्कुल जी, हम्म जी, निश्चित रूप से अविनाश, निश्चित रूप से दो सीटें सपा के पास थी, एक भाजपा के पास थी।
क्या?
मुकाबला भी अब सीधा भाजपा गठबंधन बनाम सपा गठबंधन है और इसीलिए बहुत रोचक ये उपचुनाव। बहुत धन्यवाद आपका। बाइपोलर कंटेस्ट इसे कहा जा सकता है, द्विध्रुवीय मुकाबला जो होने वाला है उपचुनाव में।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।